कई लोग बिजली बचाने के लिए अपने पंखे को 5 मेना चला कर 1, 2 या 3 पर चलाते हैं क्योंकि धीरे पंखा चलाएंगे तो बिजली बच जाएगी और AC का तो बिल भी भाई बहुत आता है तो कई लोग पहले जाधा ठंडा कर लेते हैं ताकि जाधा ठंडा करके वो AC को बंद कर देंगे और बिजली बचा लेंगे पर क्या इन सब तरीकों से बिजली बचती भी है या बिना बात के सालों से शरी को तढ़ पा रहे हैं हम लोग कुछ बहितरीन सा बताएंगे प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए देखिए 15-20 साल पहले जो रेगुलेटर सिस्टम आता था जिससे पंखे की स्पीड हम कंट्रोल करते थे उन पंखों को आप किसी भी स्पीड पर चलाएं वो सेम बिजली खाते थे मतलब पंखा 5 पर चले या 1 पर बिजली उतनी ही खाएगा पर आजकल जो एलेक्टरानिक वाले रेगुलेटर आ गए हैं उनमें कमी स्पीड पर बंखा चलाने पर बिजली कम खर्च होती है वहीं दूसरी तरफ अगर आप AC से जादा थंडा करना चाहते हैं तो उस समय वो बहुत जादा बिजली खाता है क्योंकि कंप्रेसर को जादा थंडा करने के लिए जादा काम करना पड़ता है वैसे क्या गर्मी के मौसम में आप भी कंपल चादर लेके सोते हैं बताना जरूर